हेलो फ्रेंड्स, आप सबका कक्षा दस विज्ञान विषय के अध्याय आठ jeev janan kaise karte hain के अभ्यास प्रश्नों की इस क्लास में हार्दिक स्वागत है। तो आज की इस क्लास में हम आपके आठवें अध्याय jeev janan kaise karte hain के जितने भी पाठ के भीतर दिए गए और अभ्यास प्रश्न हैं उन सभी को सॉल्व करेंगे। हमने चैप्टर की व्याख्या अच्छे से करा रखी है, वो क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, डीएनए प्रतिकृति का प्रजनन में क्या महत्व है। बताना है कि डीएनए की जो प्रतिकृति यानी कॉपी बनती है उसका प्रजनन में क्या महत्व है। तो डीएनए के अणुओं में आनुवांशिक गुणों का क्या होता है, संदेश होता है। डीएनए के जो अणु होते हैं वो डीएनए के अणु ही माता-पिता से गुणों को कहाँ पर उसकी संतति में स्थानांतरित करते हैं, यानी यही आनुवांशिक गुणों को क्या होते हैं, वाहक होते हैं, जो कहाँ जाते हैं, जनक से संतति पीढ़ी में जाते हैं। यह पीढ़ी दर पीढ़ी अभिलक्षण हस्तांतरित करने में क्या करता है, सहायता करता है। यानी डीएनए के माध्यम से ही एक पीढ़ी से गुण दूसरी पीढ़ी में क्या होते हैं, स्थानांतरित होते हैं। साथ ही डीएनए प्रतिकृति में क्या पाई जाती है, विभिन्नता पाई जाती है। जब एक डीएनए की कितनी कॉपी बनती है, दो कॉपी बनती है, तो उन दोनों कॉपियों में क्या होती है, विभिन्नताएं होती है, जिसके कारण से इस पृथ्वी पर जैव विविधता पाई जाती है। और वही जैव विविधता किसी भी स्पीसीज या प्रजाति को इस, इस पृथ्वी पर रहने या उसकी उत्तरजीविता को बनाए रखने के लिए क्या होती है, आवश्यक होती है। इसी कारण से डीएनए प्रतिकृति का प्रजनन के अंदर एक महत्वपूर्ण योगदान है या महत्वपूर्ण महत्व है, जिसकी वजह से ही एक पीढ़ी के गुण दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित होते हैं। और साथ ही डीएनए प्रतिकृति में होने वाले बदलावों के आधार पर ही नई तरह के जीवों का निर्माण होता है और वो अपने आप को उस पर्यावरण या परिस्थिति के अनुसार या होने वाले बदलावों के अनुसार अपने आप को ढाल पाते हैं। ठीक है, तो डीएनए प्रतिकृति का प्रजनन के अंदर एक महत्वपूर्ण महत्व या योगदान होता है। आगे दूसरा प्रश्न दिया गया है, जीवों में विभिन्नता स्पीसीज के लिए तो आवश्यक है परंतु व्यष्टि के लिए आवश्यक नहीं है, क्यों? यानी जीवों के अंदर जो विभिन्नताएं होती है वो एक स्पीसीज के लिए तो आवश्यक है लेकिन व्यष्टि के लिए नहीं है, क्यों? तो विभिन्नता है वो किसी भी स्पीसीज की उत्तरजीविता को बनाए रखने में क्या होती है, उपयोगी होती है। क्योंकि यदि किसी समष्टि के जीवों में कुछ विभिन्नताएं होगी तभी तो कुछ उग्र परिवर्तन आने पर वो जीवित रह पाएंगे, अन्यथा क्या हो जाएगा, समष्टि का मूल विनाश संभव है। यानी बिल्कुल वो सभी अगर एक प्रकार के जीव होंगे और ऐसी स्थिति में अगर कुछ प्रकृति में बदलाव हो गया तो सारे ही जीव क्या हो जाएंगे, नष्ट हो जाएंगे। जैसे उदाहरण की बात करें कि वैश्विक ऊष्मीकरण यानी ग्लोबल वार्मिंग। अब ग्लोबल वार्मिंग के कारण शीतोष्ण जल के जो जीवाणु हैं।
की समष्टि में से अधिकतर जीवाणु क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे, क्योंकि जब गर्मी बढ़ेगी तो जो शीत ठंडे एरिया में रहने वाले जीवाणु है वो ज्यादातर क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे। परंतु कुछ जीवाणु जो उष्ण प्रतिरोधी क्षमता वाले जीव है वो क्या हो पाएंगे, वो पृथ्वी पर जीवित रह जाएंगे। तो विभिन्नता स्पीसीज के लिए तो आवश्यक है, लेकिन व्यष्टि के लिए आवश्यक नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न, ठीक है, इसी का अगला मतलब किसी दूसरे पेज पर अगला प्रश्न दिया गया होगा, द्विखंडन बहुखंडन से किस प्रकार भिन्न है। तुम्हें बताना है कि द्विखंडन और बहुखंडन में क्या अंतर है। तो बात करें हम द्विविखंडन की, तो जैसा नाम से पता चल रहा है कि द्विखंडन विधि में कोई जीव एक कोशिका से दो नई कोशिकाओं में क्या हो जाता है, विभाजित हो जाता है। यानी एक जनक कोशिका से दो नई संतति कोशिकाओं का निर्माण होता है। वही बात करें बहुखंडन, तो जैसा नाम से पता चल रहा है बहुखंडन में एक कोशिका कई संतति कोशिकाओं में क्या हो जाती है, परिवर्तित हो जाती है। द्वि में कितनी होती है, दो कोशिकाओं में। बहु में कितने कोशिकाओं में विखंडित हो जाएगी, दो से ज्यादा कोशिकाओं में। अगर बात करें द्विविखंडन की, तो अमीबा में द्विविखंडन द्वारा एक अमीबा किसी तल से दो भागों में विभक्त हो जाता है, यानी एक अमीबा एक मात्र कोशिका से दो नई संतति कोशिकाओं का निर्माण होता है। वही बात करें कालाजार के रोगाणु, जिसे कहते हैं लेस्मानिया में कोशिका के एक सिरे पर कोड़े के समान सूक्ष्म संरचनाएं होती है और ऐसे जीवों में द्विविखंडन एक निर्धारित तल से होता है। यानी अमीबा में द्विखंडन की जो प्रक्रिया है वो किसी भी तल से हो सकती है, जबकि लेस्मानिया में जो विखंडन की प्रक्रिया है वो एक निश्चित तल से ही होती है। ठीक है, फिर बात करें बहुखंडन की, तो जैसे मलेरिया परजीवी प्लेज्मोडियम में एक कोशिकीय जीवों के बाहर एक परत चढ़ी होती है जिसके अंदर कई कोशिकाएं बन जाती है और बाहर का आवरण कटने पर ये कोशिकाएं क्या हो जाती है, मुक्त हो जाती है। यानी एक मात्र कोशिकाओं से कई सारी अन्य संतति कोशिकाओं का निर्माण होता है। तो यही आपको अंतर याद रखना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, बीजाणु द्वारा जनन से जीव किस प्रकार लाभान्वित होते हैं। यानी बीजाणु जनन की जो विधि है उसके द्वारा जीव किस प्रकार लाभान्वित होते हैं। तो बीजाणु के चारों ओर एक मोटी भित्ति होती है जो प्रतिकूल परिस्थितियों में उसकी क्या करती है, रक्षा करती है। उन बीजाणुओं की क्या करती है, रक्षा करती है। और ये बीजाणु नम सतह के संपर्क में आने पर क्या करने लगते हैं, वृद्धि करने लगते हैं। ये हल्के तथा गोल होते हैं जिसके कारण आसानी से वातावरण में क्या जाते हैं, फैल जाते हैं। और इस प्रकार बीजाणु जनन की विधि द्वारा एक जनक से कई सारे अन्य संतति जीवों का निर्माण हो जाता है। ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, क्या आप कुछ कारण सोच सकते हैं जिससे पता चलता हो कि जटिल संरचना वाले जीव पुनरुद्भवन द्वारा नई संतति उत्पन्न नहीं कर सकते? हमें बताना है कि क्या जो जटिल संरचना वाले जीव है वो पुनरुद्भवन, जो कि जीव जनन की एक विधि है, उसके द्वारा नई संतान उत्पन्न नहीं कर सकते। तो देखें, जटिल संरचना वाले जीवों में विशिष्ट कार्य करने के लिए एक खास अंग और क्या होता है, एक अंग तंत्र होता है। इसीलिए ऐसे जीवों के किसी भाग को काटकर नया जीव उत्पन्न नहीं किया जा सकता। जैसे हम बात करें जटिल जीव किसकी बात करें, मानव की, तो क्या मानव के एक हिस्से को काट कर अगर हम अलग रख दे तो क्या उससे नए जीव का निर्माण हो जाएगा? नहीं हो जाएगा, क्योंकि पुनरुद्भवन में क्या होता है, जब एक जीव कई सारे टुकड़ों में विभाजित हो जाता है तो वो टुकड़े धीरे धीरे वृद्धि करके नए जीव के रूप में क्या हो जाते हैं, परिवर्तित हो जाते हैं। तो ऐसी प्रक्रिया जटिल संरचना वाले जीवों में नहीं हो पाती। आगे बात करें कि जो पुनरुद्भवन है वो विशिष्ट कोशिकाओं द्वारा ही संपादित होती है। यानी पुनरुद्भवन की जो क्रिया है वो क्रिया कुछ विशिष्ट कोशिकाओं द्वारा संपादित होती है। इन कोशिकाओं के क्रम प्रसरण से अनेक कोशिकाएं क्या हो जाती है, बन जाती है। इस कारण से ऐसा जनन केवल उन्हीं जीवों में संभव है जिनमें विशिष्ट कार्य करने के लिए कोई अंग नहीं पाए जाते। यानी सरल शब्दों में कहे तो जटिल संरचना वाले जो जीव है उनमें पुनरुद्भवन द्वारा नए जीव का निर्माण नहीं हो सकता। ऐसी प्रक्रिया केवल कुछ सरल संरचना वाले जीवों में ही हो सकती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, कुछ पौधों को उगाने के लिए कायिक प्रवर्धन का उपयोग क्यों किया जाता है? कायिक प्रवर्धन भी अलैंगिक जनन की एक विधि है जिसकी चर्चा हमने चैप्टर की व्याख्या के दौरान बिल्कुल अच्छे से की थी, तो वो आप क्लासेस जरूर देख लें ताकि आपको ये प्रश्न बिल्कुल आराम से समझ में आ जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। अब एक बार क्लास देख ले, आपको हर चीज अच्छे से समझाई गई है, आपको ये प्रश्न एक भी रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप अपने आप से जवाब दे दोगे। तो देखें कायिक प्रवर्धन के उपयोग क्यों किया जाता है, तो देखो इसके फायदे क्या है। तो कायिक प्रवर्धन द्वारा उगाए गए पौधों में बीज द्वारा उगाए गए पौधों की अपेक्षा पुष्प और फल दोनों क्या लगते हैं, कम समय में लगते हैं। कैसे? जैसे समझ लीजिए कि एक गुलाब का ये पौधा था, बहुत बड़ा गुलाब का पौधा था, ये इसकी शाखा थी। हमने क्या किया, इस शाखा को यहाँ से काट लिया और इसको जमीन के अंदर लगा दिया और इससे क्या बन गया, एक नया गुलाब का फूल बन गया। अब इससे क्या होगा, इस पर लगने वाले गुलाब के फूल जल्दी आ जाएंगे। क्यों? क्योंकि अगर हम एक बीज ला के बोते तो वो धीरे धीरे बाहर निकलता जमीन से, फिर वृद्धि करते करते इतना बड़ा होता, यानी काफी समय लगता। लेकिन एक हमने इतने बड़े भाग को ही डायरेक्ट रोप दिया और इससे तुरंत ही क्या हो जाएंगे, इस पर पुष्प आना शुरू हो जाएंगे। तो कायिक प्रवर्धन के द्वारा हम जो पौधे उगाते हैं वो बीज द्वारा उगाए गए पौधों की अपेक्षा उनमें पुष्प और फल क्या होते हैं, जल्दी लगते हैं।
यह पद्धति उन पौधों के उगाने के लिए उपयुक्त है जो बीज उत्पन्न करने की क्षमता क्या हो चुके हैं, खो चुके हैं या जिनके बीज नहीं होते हैं। ऐसे पौधों या पादप को कायिक प्रवर्धन विधि द्वारा उगाया जाता है। जैसे बात करें गुलाब, चमेली, संतरा और केला, साधारणतः ऐसे पौधों को हम कायिक प्रवर्धन विधि द्वारा उगाते हैं। कायिक प्रवर्धन द्वारा उत्पन्न सभी पौधे आनुवांशिक रूप से कैसे होते हैं, जनक पौधे के बिल्कुल समान होते हैं, उसमें कुछ भी विभिन्नता नहीं होती। तो ये कुछ कायिक परिवर्धन के लाभ है। इन लाभों या उपयोगिताओं की वजह से ज्यादातर पौधे को उगाने के लिए कायिक प्रवर्धन का उपयोग किया जाता है। ठीक है, आगे बात करें, डीएनए की प्रतिकृति बनाना जनक के लिए आवश्यक क्यों है? डीएनए की जो कॉपी बनती है वो बनाना जनक के लिए आवश्यक क्यों है? तो डीएनए की कॉपी बनाना जनक के लिए बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि इससे संतति कोशिकाएं समान होते हुए भी किसी न किसी एक रूप में दूसरे से क्या होती है, भिन्न होती है। और यही विभिन्नताएं किसका आधार है, जैव विकास का आधार है। मतलब जब एक जनक से नई संतति जीवों का निर्माण होता है तो इस दौरान डीएनए की दो कॉपी बनती है, ठीक है, और इन दो कॉपी के बनने के बावजूद भी डी जो जनक से संतति का निर्माण होता है उसमें कुछ न कुछ विभिन्नताएं आ जाती है, वो बिल्कुल जनक की तरह नहीं होती। और इस जनन की प्रक्रिया में कितनी कॉपी बनती है, दो कॉपी। और इसके साथ साथ कुछ अन्य कोशिकीय संरचनाओं का भी क्या होता है, सर्जन होता है, निर्माण भी होता है। और इसके बाद डीएनए की जो प्रतिकृतियां है वो क्या हो जाती है, विलग यानी अलग-अलग हो जाती है। क्योंकि जब जनक से डीएनए के अणुओं का संतति के अंदर स्थानांतरण होगा तो इस दौरान कुछ विशिष्ट कोशिकाओं का निर्माण होता है और वो विशिष्ट कोशिकाएं उन डीएनए कॉपी को उन जनक डीएनए कॉपी से कुछ अलग बना देती है और इसके परिणाम स्वरूप ही कुछ अलग विशेषताओं वाले जीवों का निर्माण होता है और वही क्या है, जैव विकास या जैव विभिन्नता का आधार है। अगर ऐसा नहीं होगा तो सभी प्रकार के जीव एक ही जैसे होंगे और अचानक अगर किसी प्रकृति में एक प्रकार की आपदा आ गई और सभी जीव अगर समान विशेषता वाले हैं तो वो सभी जीव क्या हो जाएंगे, बिल्कुल नष्ट हो जाएंगे। ठीक है, आगे बात करते हैं, परागण क्रिया निषेचन से किस प्रकार भिन्न है, यानी जो परागण की क्रिया है वो निषेचन से अलग कैसे है। तो देखें, परागण क्या होता है, पराग कणों का पुंकेसर से वर्तिकाग्र तक पहुंचने की क्रिया क्या कहलाती है, परागकण कहलाती है। परागकण जो कि नर जनन पुष्प के क्या है, भाग है, वो परागकण जब कहां पर, पुंकेसर से मादा जनन अंगांग के वर्तिकाग्र तक पहुंचते हैं तो उसे क्या कहते हैं, परागण। भाई निषेचन किसे कहते हैं, नर और मादा युग्मकों के मिलने से क्या बनता है, जायगोट यानी युग्मनज बनता है। और युग्मनज बनने की ये प्रक्रिया क्या कहलाती है, निषेचन कहलाती है। यानी नर और मादा युग्मक के मिलने या संयोजित होने की जो क्रिया है वो क्या कहलाती है, निषेचन कहलाती है। अब जो परागण की क्रिया है वो कीट, हवा, जल, पक्षी आदि के माध्यम से हो सकती है।
जबकि नर युग्मकों को मादा युग्मक तक ले जाने का कार्य कौन करती है? पराग नलिका करती है। ठीक है, फिर परागण, ये जो क्रिया है वो पुष्पों में निषेचन से पहले होती है, जबकि जो निषेचन की क्रिया है वो पुष्पों में किसके बाद होती है? परागण के बाद होती है। तो ये परागण और निषेचन में अंतर था। यहाँ पर जो हमने अंतर स्पष्ट किया है वो किसके आधार पर किया है? पुष्प जनन के आधार पर, पुष्प में होने वाले जनन के आधार पर वर्णन किया है। ठीक है, अगला प्रश्न है, शुक्राशय तथा प्रोस्टेट ग्रंथि की क्या भूमिका है? तो देखें, प्रोस्टेट और शुक्राणु दोनों अपने जो स्राव है वो कहाँ डालते हैं? शुक्रवाहिका में डालते हैं, जिससे शुक्राणु एक तरल माध्यम में आ जाते हैं और इस तरल माध्यम के कारण शुक्राणुओं का जो स्थानांतरण है वो सरलता से हो जाता है। और साथ ही ये विशिष्ट प्रकार का जो स्राव है वो उन्हें क्या करता है? शुक्राणुओं को पोषण भी प्रदान करता है। अतः शुक्राशय और प्रोस्टेट ग्रंथि दोनों के द्वारा एक तरल का क्या होता है? स्राव होता है। उस तरल तरल पदार्थ के जरिए जो शुक्राणु है उनका स्थानांतरण आसानी से हो जाता है, साथ ही वो तरल माध्यम शुक्राणुओं को पोषण भी प्रदान करता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, यौवना आरंभ के समय लड़कियों में कौन कौन से परिवर्तन दिखाई देते हैं? तो इसकी चर्चा तो हमने बहुत अच्छे से कर ली थी। एक तो वक्ष के भाग में स्तनों का विकास होता है, रजोधर्म या ऋतुस्राव का प्रारंभ हो जाता है, आवाज पतली हो जाती है और गुप्तांगों पर क्या उगने लगते हैं? बाल उगने लगते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न, मां के शरीर में गर्भस्थ शिशु को या भ्रूण को पोषण किस प्रकार प्राप्त होता है? तो इसकी चर्चा हमने नर जनन तंत्र, जब हमने मादा जनन तंत्र पढ़ा था तब पढ़ा था हमने अपरानाल या प्लेसेंटा, उसके माध्यम से ही भ्रूण को क्या मिलता है? संपूर्ण पोषण मिलता है। तो देखें, भ्रूण को मां के रुधिर से ही क्या मिलता है? पोषण मिलता है। इसके लिए शरीर में एक विशेष रचना होती है जिसे क्या कहते हैं? प्लेसेंटा या अपरानाल कहते हैं। क्या कहते हैं? प्लेसेंटा या अपरानाल कहते हैं। ठीक है, यह एक तस्तरी नुमा संरचना होती है जो गर्भाशय की भित्ति में क्या होती है? धसी होती है। अगर आपको इस चीज को अच्छे से समझना है तो आप चैप्टर का जो मादा जनन तंत्र मैंने टॉपिक कराया है वो बिल्कुल अच्छे से देख लें, ये प्रश्न आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। वहां पर मैंने बहुत सारे चित्रों के माध्यम से भी अच्छे से समझाया है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, भ्रूण की ओर उत्तक में कुछ प्रवर्ध होते हैं, यानी कुछ विशेष पतली संरचनाएं होती है जो मां के उत्तकों में रक्त स्थान होते हैं और वो प्रवर्धों को क्या करते हैं? आच्छादित करते हैं। यानी मां के उत्तकों में क्या होते हैं? रक्त स्थान, यानी रुधिर के लिए कुछ स्थान होते हैं और वो उन विशिष्ट संरचनाओं के जो प्रवर्ध होते हैं उनको आच्छादित करते हैं, यानी ढकते हैं, इकट्ठा करते हैं। और यह मां के भ्रूण को ग्लूकोज, ऑक्सीजन और अन्य पदार्थों के स्थानांतरण हेतु एक बृहद क्षेत्र प्रदान करते हैं। इसके अलावा जो विकासशील भ्रूण है वो मादा के शरीर में यानी मां के शरीर में जो अपशिष्ट पदार्थ छोड़ते हैं, वो अपशिष्ट पदार्थों का जो निपटान है, जो निष्पादन है, वो भी प्लेसेंटा के माध्यम से कहां पर होता है? मां के रुधिर में ही होता है। तो ये किसका काम है? प्लेसेंटा या अपरानाल का। ठीक, आगे बढ़ते हैं। यदि कोई महिला कॉपर टी का प्रयोग कर रही है तो क्या उसकी यौन संसरित रोगों से रक्षा करेगा? तो देखो, कॉपर टी किसी रोग से रक्षा करने के लिए यूज नहीं किया जाता, बल्कि किसके लिए किया जाता है? गर्भ धारण को रोकने के लिए किया जाता है। ठीक है, नहीं तो इसका जवाब क्या होगा? नहीं। यानी अगर कोई महिला कॉपर टी का उपयोग कर रही है तो वो उसे किसी भी प्रकार के यौन संचारित रोगों से नहीं बचाएगा। क्यों? केवल यह किसका काम करेगा? यह तो नर और मादा के बीच शारीरिक संबंध स्थापित करने में यह कोई बाधा उत्पन्न नहीं करती। ये केवल क्या करती है? यह केवल गर्भ धारण को रोकती है। अगर किसी महिला के गर्भाशय में कॉपर टी लगा हुआ है तो ऐसी स्थिति में भी वो मादा नर के साथ संभोग तो कर ही सकती है, तो ऐसी स्थिति में केवल गर्भ धारण नहीं होगा, बाकी वो नर के साथ संभोग कर सकती है, अतः उसे किसी भी प्रकार का रोग भी हो सकता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, अब हम बात कर रहे हैं पाठ्य पुस्तक के प्रश्न। अभी तक हमने जितने भी प्रश्न हल किए हैं वो सब पाठ के भीतर दिए गए प्रश्न थे। अब पाठ्य पुस्तक का पहला प्रश्न है, अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, यानी अलैंगिक जनन की जो एक विधि है मुकुलन, वो किसमें होती है? तो उसका जवाब हो जाएगा वो किसमें होती है? यीस्ट या हाइड्रा में होती है। ठीक है, अगला है, निम्न में से कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो कौन नहीं है? शुक्रवाहिका, क्योंकि ये किसका भाग है? ये नर जनन तंत्र का भाग है। अगला है, परागकोश में होते हैं, तो परागकोश में क्या होते हैं? परागकोश में परागकण होते हैं। ठीक है, अगला है, अलैंगिक जनन की अपेक्षा लैंगिक जनन के क्या लाभ है? हमें बताना है कि अलैंगिक जनन की तुलना में लैंगिक जनन के फायदे क्या है। तो देखो, अलैंगिक जनन से प्राप्त संतति किसके समान होती है? जनक के बिल्कुल समान होती है, यानी उसके गुणों में कोई विभिन्नता नहीं होती, क्योंकि इनमें एक ही जीव के डीएनए से प्रतिकृति क्या होती है? प्राप्त होती है। क्योंकि अलैंगिक जनन क्या होता है? जनन की वो विधि जिसमें केवल एक ही जीव भाग लेता है, यानी एक ही जीव से नए संतति जीव का निर्माण होता है। तो डीएनए की कॉपी एक ही बनेगी, और जब डीएनए की कॉपी एक बनेगी तो उस जनक से बनने वाली संतान भी कैसी होगी? बिल्कुल जनक के समान ही होगी। परंतु लैंगिक जनन में दो या उससे अधिक जीव क्या लेते हैं? भाग लेते हैं।
अतः यहाँ पर डीएनए की कितनी कॉपी बनती है? दो कॉपी बनती है, एक नर की और एक मादा की। और जब डीएनए की दोनों कॉपी आपस में मिलती है, यानी डीएनए के जो गुणसूत्र है, अणु है, जब वो नर और मादा दोनों के मिलते हैं तब जाकर नई संतति का निर्माण होता है। तो ऐसी स्थिति में उत्पन्न होने वाली जो नई संतान है वो अपने जनक यानी माता पिता से बिल्कुल क्या होती है, अलग होती है। और लैंगिक जनन में ही नए संयोजन के क्या होते हैं, अवसर मिलते हैं, जिससे नई स्पीसीज और जाति की क्या होती है, उत्पत्ति होती है। ठीक है, आगे बात करते हैं प्रश्न संख्या पांच, मानव में वर्षण के कार्य क्या है? तो मानव में वर्षण के दो प्रमुख कार्य है, एक शुक्राणु का निर्माण करना और दूसरा टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का स्राव करना। ये वर्षण के दो प्रमुख कार्य है। अगला है ऋतुस्राव क्यों होता है? तो इसकी चर्चा भी हमने बहुत अच्छे से करी थी जब हमने लैंगिक मानव में लैंगिक जनन पढ़ा था। वो क्लास आप जरूर देख ले जहां मैंने बहुत अच्छे से इस चीज को समझाया था, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके प्रश्न उत्तर सॉल्व करा रहा हूं तो बहुत विस्तार से नहीं समझाऊंगा। जब मैंने चैप्टर की व्याख्या कराई है तो बहुत अच्छे से समझा रखा है। तो देखो ऋतुस्राव क्यों होता है, तो प्रत्येक महीने जो मादा है, मादा के अंडाशय से किसका निर्माण होता है, अंडाणुओं का निर्माण होता है। ठीक है, और अंडाणु मादा के शरीर में कब तक जीवित रहता है, 28 दिन तक। और इस 28 दिन की अवधि में यदि जो मादा किसी नर के साथ संभोग करती है और अगर शुक्राणु और अंडाणु का मिलन हो जाता है तो कौन सी क्रिया होगी, निषेचन की क्रिया होगी। और अगर निषेचन की क्रिया होगी तो क्या होगा, युग्मनज बनेगा और युग्मनज फिर गर्भाशय में जाके स्थापित हो जाएगा और फिर धीरे धीरे भ्रूण बनेगा और भ्रूण से फिर शिशु बनेगा। लेकिन अगर इस 28 दिन की अवधि में अगर कोई मादा नर के साथ संभोग नहीं करती है तो प्रत्येक 28 दिन में जो गर्भाशय है वो गर्भाशय निषेचन की क्रिया के लिए अपने आप को क्या करता है, तैयार करता है। क्या करता है, अपने आप के लिए तैयार करता है। और जब इस 28 दिन की अवधि में मादा नर के साथ संभोग नहीं करती तो ऐसी स्थिति में जो निषेचन की क्रिया है वो नहीं होगी। और जब निषेचन की क्रिया नहीं होगी तो गर्भाशय के द्वारा अंडाणु के निषेचन के लिए या युग्मनज के लिए जो दीवार तय तैयार की जा रही थी वो दीवार फिर से क्या हो जाती है, टूट जाती है। और जब वो दीवार टूटती है तो वो दीवार और साथ में कुछ विशिष्ट कोशिकाएं वो भी टूटकर क्या होती है, मादा के योनि द्वार से रक्त के रूप में बाहर निकलती है। और इसे ही क्या कहते हैं, इसे ही ऋतुस्राव या रजोधर्म कहते हैं। ठीक है, आगे बात करें पुष्प की अनुदैर्ध्य काट का नामांकित चित्र बनाइए। तो ये पुष्प की एक अनुदैर्ध्य काट का चित्र है जिसमें पुष्प के प्रमुख भागों की बात की गई है। एक अंडाशय, वर्तिकाग्र और वर्तिका, ये तीनों मिलकर क्या बनाते हैं, स्त्री केसर, जो कि किसका भाग है, मादा जनन अंग का। वही बात करें परागकोश, तंतु, और ये मिलकर क्या बनाते हैं, पुंकेसर। ठीक है, और ये किसका भाग है, ये नर जनन तंत्र का भाग है। इसके अलावा दल और क्या होता है, बाह्य दल। तो ये पुष्प की अनुदैर्ध्य काट का एक नामांकित चित्र है।
फिर गर्भ निरोधन की विधियां कौन कौन सी है, यानी गर्भ धारण को रोकने के लिए कौन कौन सी विधियों का उपयोग किया जाता है। तो देखिए सबसे पहली विधि कौन सी है, यांत्रिक अवरोध। इसमें क्या होता है कि शुक्राणु अंड कोशिका तक ना पहुंचे, इसके लिए या तो सीसन जो कि नर जनन तंत्र का अंग है उसको ढकने के लिए कंडोम, या फिर योनि में रखने वाली कुछ अन्य युक्तियां जैसे लूप अथवा कॉपर टी का कहां पर स्थापित किया जाता है, मादा के गर्भाशय में स्थापित किया जाता है, ताकि नर शुक्राणुओं का मादा अंडाणु के साथ मिलन ना हो। दूसरा क्या है, हार्मोन संतुलन में परिवर्तन। अब ये जो परिवर्तन है वो सामान्यतः इसके लिए क्या ली जाती है, गोलियां ली जाती है, यानी कुछ विशिष्ट गोलियां ली जाती है जो मादा के द्वारा ग्रहण की जाती है, जिसके कारण उसके शरीर में उत्पन्न होने वाले हार्मोनों के संतुलन में क्या हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है, और इसके कारण कभी भी अंड का विमोचन नहीं हो पाता, यानी अंडाणु का निर्माण नहीं हो पाता, और ऐसी स्थिति में कभी भी निषेचन की क्रिया नहीं होती और महिला गर्भधारण नहीं करती है। और अगला है शल्य क्रिया तकनीक, यानी ऑपरेशन या सर्जिकल मेथड से जरिए। तो इसमें क्या होता है, इसमें या तो जो पुरुष होते हैं उसकी शुक्रवाहिकाओं को ऑपरेशन करके अवरुद्ध कर दिया जाता है ताकि शुक्राणुओं का स्थानांतरण ना हो, या फिर मादा के अंदर अंडवाहिनी या फिर उसको कहते हैं फेलोपियन ट्यूब, उसको क्या कर दिया जाता है, अवरुद्ध कर दिया जाता है, रोक दिया जाता है, ताकि जो अंडाणु है वो मादा के गर्भाशय तक नहीं पहुंच सके और ऐसी स्थिति में निषेचन की क्रिया नहीं हो पाएगी। तो ये कुछ प्रमुख तरीके हैं जिनकी मदद से गर्भधारण को रोका जा सकता है। ठीक है, अगला है एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय जीवों की जनन पद्धति में क्या अंतर है। तो ये तो बिल्कुल सरल ही है कि जो ज्यादातर एक कोशिकीय जीव है उनमें कौन सी प्रक्रिया होती है, विखंडन या द्विखंडन की प्रक्रिया होती है। जबकि जो बहुकोशिकीय जीव है उनमें कौन सी प्रक्रिया होती है, बहुखंडन की प्रक्रिया पाई जाती है। ठीक है, अब अगर बात करें द्विखंडन की तो हम सब जानते हैं द्विखंडन विधि में क्या होता है, एक जीव या एक कोशिका से दो नई कोशिकाओं का क्या होता है, निर्माण होता है। वही बात करें बहुखंडन की तो बहुखंडन में एक कोशिका से कई सारी अन्य संतति कोशिकाओं का निर्माण होता है। द्विखंडन के उदाहरण की बात करें तो अमीबा हो गया और लेशमानिया हो गया। वही बात करें बहुखंडन की तो जैसे मलेरिया परजीवी, मानव, जितने भी जटिल संरचना वाले जीव है या जो बहुकोशिकीय जीव है उन सब में कौन सी प्रक्रिया होती है, बहुखंडन प्रक्रिया होती है। और ज्यादातर जो एक कोशिकीय जीव है उनमें कौन सा जनन होता है, अलैंगिक जनन होता है। और वही जो ज्यादातर बहुकोशिकीय जीव है उनमें कौन सा जनन होता है, उनमें लैंगिक जनन की प्रक्रिया पाई जाती है। तो ये प्रमुख अंतर है। ठीक है, आगे बात करें जनन किसी स्पीशीज की समष्टि के स्थायित्व में किस प्रकार सहायक है।
तो देखो, यानी जनन के कारण किसी भी स्पीसीज या प्रजाति का इस पृथ्वी पर अस्तित्व कैसे बना रहता है, ये जरूरी क्यों है? तो देखो, अपनी जनन क्षमता के कारण जीवों की समष्टि परितंत्र में अपना स्थान या निकेत ग्रहण करने में क्या होते हैं, सक्षम होते हैं। क्यों? क्योंकि देखो, जब अगर जनन की प्रक्रिया ही नहीं होगी तो एक जीव से दूसरे नए जीव की उत्पत्ति नहीं होगी, और एक जीव, प्रत्येक जीव की मृत्यु तो निश्चित है, और कुछ समय बाद उस जीव की क्या हो जाएगी, मृत्यु हो जाएगी। तो ऐसी स्थिति में उसका पृथ्वी से अस्तित्व क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तो प्रत्येक जीव चाहता है कि प्रकृति में उसका अस्तित्व बना रहे, और इसके लिए वो अपने जैसे ही नए जीव की क्या करता है, उत्पत्ति करता है। और जनन के दौरान क्या होता है, डीएनए की प्रतिकृति बनती है, यानी कॉपी बनती है। और डीएनए की कॉपी में क्या होता है, कुछ परिवर्तन होते हैं जिसके कारण बनने वाले नए जो जीव है उनकी शारीरिक संरचना और डिजाइन में क्या आता है, अंतर आता है। और इसी कारण वो उन्हें क्या विशिष्ट निकेत, निकेत का मतलब होता है स्थान, विशेष स्थान रहने के क्या बनाती है, योग्य बनाती है। इसी कारण से किसी भी स्पीसीज के अगर हम समष्टि में स्थायित्व की बात करें तो उसका संबंध किससे है, जनन से है, क्योंकि जनन के कारण ही उसमें उससे बनने वाली नई संतति में कुछ विभिन्नताएं उत्पन्न होगी और उन्हीं विभिन्नताओं के कारण वो जीव अपने आप को प्रकृति में बनाए रखेगा। अगर किसी भी एक जनक से बनने वाले नए जीव में विभिन्नता नहीं होगी तो धीरे धीरे उसका प्रकृति से अस्तित्व ही क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गर्भ निरोधक युक्तियां अपनाने के क्या कारण हो सकते हैं? यानी गर्भ धारण को रोकने के लिए जो अलग-अलग युक्तियां उपाय किए जाते हैं वो क्यों किए जाते हैं? तो पहला है अनचाहे गर्भ धारण को संभावना को रोकने के लिए। यानी पहला जो गर्भ निरोधक युक्तियां है जिनकी चर्चा अभी हमने पीछे की थी, वो क्यों उसका उपयोग किया जाता है? पहला तो गर्भ धारण को क्या किया जा सके, रोका जा सके। दूसरा लैंगिक संचरण यानी यौन संबंधों के द्वारा जो रोग फैलते हैं जैसे H I V AIDS, gonorrhoea, syphilis, मस्सा, इनसे क्या हो सके, बचाव हो सके। और इसके अलावा बच्चों के बीच उपयुक्त अंतर के लिए, क्योंकि अगर गर्भ निरोध गर्भ धारण बार बार अगर होता रहेगा तो ऐसी स्थिति में कई सारे बच्चों का जन्म हो जाएगा। तो गर्भ धारण को रोकने के लिए ताकि एक निश्चित अवधि के बाद ही बच्चों का जन्म हो, तो ऐसी स्थितियों के लिए क्या किया जाता है, गर्भ निरोधक युक्तियों का उपयोग किया जाता है ताकि जो है गर्भ धारण की जो समस्या है वो उत्पन्न न हो। ठीक है, तो इस प्रकार क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। हमने आपके अभ्यास के सभी प्रश्न, साथ ही पाठ के भीतर दिए गए सभी प्रश्नों को भी अच्छे से सॉल्व कर लिया है। उम्मीद करता हूँ सारे प्रश्न आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।